आप सभी का स्वागत है success key98 के चैनल के ऊपर। अभी कवर करेंगे हम सभी 26 जून के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। 1 या 2 जुलाई से ना आपका जो भी क्लास है, रीजनिंग का, मैथ का, जीके का, सब कुछ स्टार्ट कर देंगे। बस एक बार गांव से आ जाए, 10वां है, बड़े पापा देत किए थे, उसके बाद ये बाल भी आपको नहीं दिखेगा, फिर टोपी कैप पहनकर आपको पढ़ाना पड़ेगा। कोई नहीं। और एक बात याद रखिएगा, करंट अफेयर 8 से 9 मिनट काफी है, लेकिन इतना देर ना ढंग से पढ़ो, ढंग से। बहुत लोग क्या होता है भैया, 1 महीना या 4 महीना करंट अफेयर भूल गए। अरे डेली 1 घंटा 1.5 घंटा डीपली पढ़ रहे हैं, ज्यादा ज्ञान लेने के चक्कर में। और करंट अफेयर मतलब बहुत आराम से सरल तरीके से पढ़ो, ताकि क्वेश्चन पढ़े तो दिमाग में वो क्वेश्चन बैठ जाए। बहुत डीपली एग्जाम नहीं पूछेगा। मैं लास्ट 6 साल से करंट अफेयर पढ़ा रहा हूं और बार बार हर एग्जाम में प्रमाण दिए कि देखो क्वेश्चन फंस रहा है बाबू। फिर आप ज्यादा ज्ञान लेने के चक्कर में बोझ क्यों ले लेते हैं आप सभी? एकदम 7 से 8 मिनट। जैसे मान लो पहला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, पहला क्वेश्चन सीधा, विश्व का सबसे बड़ा जीवाणु कहां पर खोजा गया है? सीधा, विश्व का सबसे बड़ा जीवाणु का खोज कहां पर किया गया है? एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा, आप क्या बोलिए, फ्रांस में। हो गया क्वेश्चन, दिमाग में बैठा, सबसे बड़ा जीवाणु कहां पर? फ्रांस में। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है, टिकटॉक के ऊपर सबसे ज्यादा फॉलोअर किसका हो गया? एग्जाम में पूछेगा, टिकटॉक के ऊपर सबसे ज्यादा फॉलोअर किसका हो गया? इन्हीं भाई साहब का। क्या बात कर रहे हैं भैया, इनको भी कोई फॉलो कर रहा है, बहुत बड़ा ही यार, क्या नाम है इनका? खैबी लैंग। ऑप्शन नंबर लंगड़ा हो गया है यहां पर, लैम होगा, ठीक है, लैम। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस राज्य ने MSME, medium small medium enterprise, micro small and medium enterprise क्षेत्र में उत्कृष्टता विकास के लिए राष्ट्रीय एमएसएमई पुरस्कार में प्रथम दर्जा हासिल किया है? सीधा क्वेश्चन पूछेगा, छोटे लघु उद्योग में ना अच्छे कार्य करने के लिए किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ राज्य का पुरस्कार दिया गया? उड़ीसा राज्य सरकार, ऑप्शन नंबर सी। दिक्कत, क्वेश्चन सब याद है अभी भी। सबसे बड़ा जीवाणु फ्रांस में खोजा गया है, सबसे बड़ा टिकटॉक का फॉलोअर कौन बन चुका है? खैबी लैम। एमएसएमई क्षेत्र में अच्छा कार्य करने के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य का दर्जा किसको दिया गया? उड़ीसा को। क्वेश्चन याद है, आंसर छोड़ो। देखो, राष्ट्रीय जांच agency NIA, national investigation agency का महानिदेशक कौन बन गया है? एकदम Dinkar Gupta, option number B। ठीक, अगला क्वेश्चन हमारे सामने यहां पर, किस देश ने यह बोल दिया है ना, जो टीकाकरण है, किस देश ने अपने अनिवार्य टीकाकरण को समाप्त करना, मतलब टीकाकरण अब जरूरी नहीं है, किस देश ने ऐसा बोल दिया है बताओ? किस देश ने हाल फिलहाल में बोला है कि टीकाकरण अब जरूरी नहीं है? Australia, option number C.
अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस देश ने यह बोला है ना, जितने भी बारूदी सुरंग होते हैं उनके उपयोग और उत्पादन पर लगभग पूरी तरह से प्रतिबंध लगा दिया गया है। ऐसा कहां पर हुआ है, किस देश में हुआ है? जो बाइडन यानी अमेरिका में। अमेरिका में बोल दिया गया है बारूदी सुरंग और उसके उत्पादन पर पूरी तरह से रोक लग गया है। कौन बोला है? अमेरिका बोल दिया है। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? यह क्वेश्चन मैंने आपको बताया था ना, 2023 में G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी कौन करेगा? इंडिया करने वाला है। और इंडिया में कहां पर किया जाएगा आयोजन का तैयारी? तो जम्मू कश्मीर में, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ, इस संगठन का कार्य के देखरेख के लिए सलाहकार पैनल का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? सीधा सिंपल सा क्वेश्चन है। अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ का जो भी कार्य काज होता है उसको सलाह देंगे कि ऐसे करिए काम, ऐसा होना चाहिए, फुटबॉल के क्षेत्र में ये करो वो करो, ये सलाह देने के लिए किसे प्रमुख बनाया गया है? एकदम Ranjit Bajaj, option number B. अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय। पहला बात तो ये मंत्रालय किसके पास है? पीयूष गोयल के पास ये मंत्रालय है भैया। इस मंत्रालय के नए परिसर, नए बिल्डिंग क्या नाम दिया गया है, जिसका उद्घाटन मोदी जी के द्वारा किया गया है नई दिल्ली में। क्वेश्चन समझ में आ गया? हाँ भैया, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय का ना एक नया परिसर बनाया गया है, ठीक है, नई दिल्ली में, जिसका उद्घाटन मोदी जी के द्वारा किया गया है। उस परिसर का नाम दिया गया है भैया वाणिज्य भवन, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस राज्य सरकार ने सरकारी स्कूल के छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने के लिए, क्वालिटी वाला एजुकेशन शिक्षा प्रदान करने के लिए किस राज्य सरकार ने ना बायजूस के साथ समझौता किया है? यानी सरकारी स्कूल में क्वालिटी एजुकेशन प्रदान किया जा सके, इसके लिए ना बायजूस के साथ आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने हाथ मिलाया है। क्लियर ना? अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? हो गया, वाह क्या बात है, मतलब क्वेश्चन इतने देर में फटाफट कंप्लीट, रिवीजन करवा दें, 10 का 10 क्वेश्चन दिमाग में बैठा है, आंसर छोड़ो, 10 का 10 क्वेश्चन दिमाग में बैठा हुआ है, इतना ही पढ़ना है बाबू दिल से, ठीक है। एक बार देखो, किस राज्य सरकार ने सरकारी स्कूल में अच्छा शिक्षा प्रदान करने के लिए बायजूस के साथ हाथ मिलाया है? आंध्र प्रदेश। क्वेश्चन याद है? क्वेश्चन क्या बोला है? वाणिज्य मंत्रालय का नया परिसर बनकर तैयार है नई दिल्ली में, जिसका उद्घाटन मोदी जी किए हैं, उस परिसर का नाम वाणिज्य भवन। अगला क्वेश्चन याद है, क्या नाम है? ये अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ का सलाहकार किसे नियुक्त किया गया? बजाज साहब को, ऑप्शन नंबर बी। क्वेश्चन याद है, G20 शिखर सम्मेलन की मेजबानी 23 वाला भारत करेगा। भारत के किस राज्य में? राज्य नहीं, जम्मू कश्मीर में। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, किस देश ने यह बोल दिया बारूदी सुरंग और उत्पादन के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया है? अमेरिका ने ऐसा बोल दिया है कि नहीं होगा अभी ये सब। टीकाकरण अनिवार्य नहीं है, जरूरी नहीं है, लगभग खत्म कर दिया गया है। किस देश में? ऑस्ट्रेलिया में। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या था? राष्ट्रीय जांच एजेंसी का नया महानिदेशक दिनकर गुप्ता, कुत्ता नहीं बोले गुप्ता बोले भाई। अगला क्वेश्चन, किस राज्य ने MSME micro small medium enterprise छोटे उद्योग में अच्छे कार्य करने के लिए सर्वश्रेष्ठ राज्य का दर्जा दिया है? उड़ीसा को। अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या है? टिकटॉक पर सबसे ज्यादा फॉलोअर किसका है? खैबी लैम। अगला क्वेश्चन हमारे सामने, विश्व का सबसे बड़ा जीवाणु का खोज फ्रांस में किया गया है, option number D. Current affair complete. इतना देर पढ़ना है, ढंग से पढ़ना है ताकि क्वेश्चन कम से कम दिमाग में रहे, पढ़े तो मजा आए पढ़कर। ये नहीं कि एक घंटा बैठकर नोट्स बनाए जा रहे हैं, हाँ हम बहुत पढ़ रहे हैं, नहीं नहीं, एकदम दिल खोलकर पढ़ो बाबू, दिखावा की जरूरत नहीं है, रिजल्ट दिखाना है, रिजल्ट। ये नहीं दिखाना है कि बहुत पढ़ रहे हैं, नहीं, ये नहीं, रिजल्ट से मतलब होना चाहिए, रिजल्ट क्वेश्चन एग्जाम में आना चाहिए। तो मेरे जितने भाई बहन सभी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, आपका दिन बहुत अच्छा हो, अपने साथ साथ मम्मी पापा का ख्याल रखिएगा, परिवार का ख्याल रखिएगा और देश का भी, ठीक है। जय हिंद, वंदे मातरम। आज लेकिन अच्छा पढ़ा है ना, हमको भी पढ़ा कर मजा आया।